सीएम पुत्र वैभव गहलोत को कोई बीस हजार रुपए महीने की सैलरी नहीं देगा, कोई उसको 500 करोड़ क्यों देगा? क्या विशेषता उसके अंदर है? उसी का पैसा हवाला के माध्यम से मॉरिशस जाकर के और वापस एक नंबर का होकर जब आता है तो वो फेयर माउंट होटल में कन्वर्ट हो जाता है। अशोक गहलोत से झूठा मुख्यमंत्री आज तक आपने नहीं देखा है। और विशेष बात यह, झूठ भी इस कॉन्फिडेंस से बोलता है, वो जनता को मूर्ख समझता है कि उसके झूठ को जनता हर बार मानती रहेगी। अशोक गहलोत ने जनता के सामने हमेशा की तरह एक और झूठ बोला कि मेरे बेटे का इस फेयर माउंट होटल से कोई संबंध है ही नहीं, इस पूरे मामले से कोई संबंध है ही नहीं। लेकिन वास्तविक बात यह है, Sunlight car rental private limited company, उसके मालिक जो तीन थे उसमें एक रमाकांत, वैभव गहलोत और हिमांशी। रमाकांत जब हट गया तो वैभव गहलोत और हिमांशी गहलोत ये दो रह गए। और वो जो हवाला से सैकड़ों करोड़ रुपए मॉरिशस गया था और मॉरिशस से घूमकर जब यहां आया, उसका लाभ आज भी ये दोनों प्राप्त कर रहे हैं। अब आप ये समझिए कि जनता से हजारों करोड़ खून चूस चूस कर जो पैसा लूटा गया था वो हवाला के माध्यम से मॉरिशस चला गया। और मॉरिशस से, चूंकि मॉरिशस में तो ऐसा एक नंबर दो नंबर कुछ होता नहीं है, तो वहां से जब ये पैसा वापस आया, इसकी जांच ईडी कर रही है, तो अशोक गहलोत को दर्द हो रहा है। थोड़ा सा हमको यह भी समझना पड़ेगा कि फेयर माउंट होटल यह भी गरीबों की जमीन पर कब्जा करके बनाया गया था। इसकी एफआईआर दर्ज हुई तो अशोक गहलोत ने सात दिन में ही बिना अनुसंधान किए मामले को बंद करा दिया। अशोक गहलोत का एक और झूठ सुनो, वह आदमी अपने आप को फकीर कह रहा था। उस फकीर के पास जो प्रॉपर्टी दिल्ली की थी निकली थी, उस पर तो उस आदमी ने थूक कर चाट लिया, लेकिन सनलाइट कार रेंटल कंपनी के जो रिकॉर्ड है उसमें भी मानसरोवर की वो प्रॉपर्टी जो मैंने पिछली बार जनता को बताई थी, यानी कि फकीर अशोक गहलोत की एक और प्रॉपर्टी जो वो छुपा रहा था वो सनलाइट कंपनी के रिकॉर्ड में आ गई है। एक और रिकॉर्ड सुनिए, जयपुर की यह प्रॉपर्टी सुनीता गहलोत यानी अशोक गहलोत की पत्नी के नाम से है और ये गिफ्ट की है अशोक गहलोत ने, जो वैभव गहलोत के रिकॉर्ड में सनलाइट कंपनी का एड्रेस है। कुल मिलाकर बात यह है कि ऐसी अनगिनत प्रॉपर्टियां सामने आने वाली है। जैसे जैसे ईडी आगे बढ़ेगी तो अशोक गहलोत द्वारा जो जनता को लूटा गया अवैध खनन के नाम पर, पुलिस के द्वारा वसूली के नाम पर, सड़कों पर, परिवहन में, टोल नाकों पर, रॉयल्टी के नाम पर, ड्राइवरों को पेपर लीक के नाम पर और जितने भी अन्य तरीकों से लूटा गया था वो सारी प्रॉपर्टियां धीरे धीरे सामने आएगी। और जिसमें कैश वसूली की गई वो हवाला से कहीं मॉरिशस और अन्य देशों में जो गया वो भी घूम फिरकर इनकी कुछ बॉम्बे की कंपनियों में और कुछ राजस्थान की कंपनियों में और कई अदर कंपनियों में वापस पैसा आ गया। सचिन पायलट का नाम लगाकर सरकार के सभी विधायकों को जिस होटल में ले जाया गया वह होटल भी यही होटल था, फेयर माउंट होटल। और अशोक गहलोत समझता जनता भूल गई होगी कि यह वही होटल है, दूसरी होटल है।
लेकिन जनता सब जानती है और नहीं जानती तो अब जान चुकी है कि इस होटल में सारा अवैध पैसा घूम फिरकर आया हुआ है, वो इसी गहलोत फैमिली से आया है। गहलोत ने सभी को किसी न किसी प्रकार इस्तेमाल करके फेंका है, उनमें से एक रंधावा भी है। ये रंधावा वही है जिसको पहले रामबाग होटल में रुकवाया जाता था, जेडब्ल्यू मेरिट में रुकाया जाता था, और अब जब स्थितियां बदली और खड़गे का डंडा पड़ा, राहुल गांधी का डंडा पड़ा, तो इसको सर्किट हाउस में पटक दिया है, जहां पर उसको 115 रुपए की डाइट और 8 रुपए की चाय मिल रही है। उससे पहले आठ आठ हजार रुपए के डिनर के बिल आते थे। इसलिए सुखजिंदर सिंह रंधावा ने कहा है कि इनको एक साल पहले क्यों नहीं पकड़ लिया। वास्तविकता तो यह है कि गांधी परिवार सहित कांग्रेस के लगभग लोग ये चाहते हैं कि अशोक गहलोत, वैभव गहलोत और इनसे जुड़े हुए सभी लोगों को पकड़ ले, गिरफ्तार कर ले और जेल में डाल दे, क्योंकि ईडी को दी हुई सूचनाओं में अधिकतर सूचनाएं कांग्रेस के बड़े लोगों से ही आई है। वैभव गहलोत कहता है कि मामला 12 साल पुराना था। मामला 12 साल पुराना नहीं था। 2020, 21, 22, 23 लगातार सनलाइट कंपनी में यह हवाला द्वारा मॉरिशस से आया हुआ पैसा और उससे लाभांश प्राप्त कर रहे थे गहलोत फैमिली, वैभव साहब और उनकी पत्नी। और गहलोत साहब, वैभव गहलोत साहब, आप जो जनता को झूठ परोस रहे हो ना, सच्चाई तो यह है 12 साल पुराने मामले तो मेरे थे, जिसमें हाई कोर्ट ने स्पष्ट कहा था कि इसको रीओपन नहीं करना है, ये सारे मामले झूठे हैं। आपने हाई कोर्ट माफी मांगी, एनएचआरसी में माफी मांगी, और आपने 12 साल पुराने झूठे मुकदमों को हाई कोर्ट की रोक के बावजूद खोल करके और इन एजेंसियों का जो दुरुपयोग किया, असली खेल तो वो था। गोवर्धन सिंह नाम का भूत इनके सर पर नाच रहा है। इन, इन्होंने 12 साल पहले जो कुकर्म किए थे हबीब खान गोरान के साथ मिलकर, वो कुकर्म बार बार इनको याद आ रहे हैं, इसलिए ये 12 साल 12 साल चिल्ला रहे। जबकि वास्तविकता यह है 2023 में भी हवाला द्वारा अवैध पैसा जो इनका मॉरिशस से आया था, आज भी वैभव गहलोत और हिमांशी गहलोत के खातों में है और वो खा चुके हैं, डकार चुके हैं। और ये सारा मामला 12 साल पुराना नहीं, इसी साल का है। गांव-गांव, चौपाल चौपाल अब ये बात है कि इन बाप बेटों को इनके कुकर्मों की सजा मिलनी ही चाहिए। जनता वोट की चोट देकर इनको दर्द देगी वो तो अलग कहानी है, लेकिन जनता ये चाहती है इनके कुकर्मों की सजा होकर के ये गिरफ्तार होकर इनकी इनकी परेड निकाल कर इनको जेल का मुंह भी देखना पड़े। धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।